नमस्कार दोस्तों मैं मनुज आज आपको के पिए सिंटिगेटर फार्मिक पॉइंट में स्वागत करता हूं बेसिकली मेरे इस वीडियो का परपस है आजकल उड़े बारत में आर्चे का पाड़ी सो रही है और बारिस की बज़े से मचलियां तालाब में मर रही है तो मैं इनके बारे में कुछ ढूप बताता हूं। अउस दिप्स का उप्योग करें और आप उन्छीजों से इजाद पा सकते हैं आपको पैनिक होने की जवरत नहीं है, घबराने की जवरत नहीं है, बस आपको जो हम टिप्स बता रहे हैं, उस टिप्स का उपयोग करें, और उस टिप्स का उपयोग करके आप उन चीजों से हाइदा उठा सकते हैं, मैं आज ताला पे नहीं हूँ, किसान के पास नहीं आउट्डोर होने के कारण में जो ऐसो फिस फार्मिंग ताला आपके पास नहीं जा सका मैं लेकिन फटा-फट आपको पुछे टिप्स पता देता हूँ इस टिप्स का फ्योग करके आप जो ऐसो ताला में अगर मचलिया मर रही हैं तो आप से आप बच सकते हैं मेरे पास इस टुआ प्यमिंग होने के मेरे चीज़एंATOR सरस मुछराओ में पास करता हैं लिए बच सकते हैं अगरिया जहें हैं सबस्के पहले आपको जानने की जज़ुरत है ताला में इस टाइम में मचलियां मर इसलिए नहीं है कि इतलागतार बारी सोणे के कारण ज़रण पानी में oxygen की मात्रा कम होने से और ammonia का इंक्रीज हो जाता है इसे ताला में मशीरिया मर रही है आप इन चीजों बस धिहान रखना है किस तरीकी से ताला में oxygen की मात्रा बढ़े मैं आपको tips बता रहा हूँ सबसे पहला tips जो जो है तो चूनरे का उपियोग करें आहां आप जानते हैं पानी정um है जब लेफल भर जाता है तो उसको इल्काय नेचर चीजा जो किया जा सकता है चुना कि और रुब अप्लाइच है और प्रिकॉशन की तरह आप उसको चीने का उपयोग करना चाहते हैं तो 20 प्रति हेक्टेयर काफी है अगर मचली मरने की संख्या जाता है तो 30 मिलो तक का चुना प्रति हेक्टेयर आप इंच कर सकते हैं सबस्वेला डीपस दूसरा टीपस इंदेनों आप गोबर का उपयोग ना करें गोबर मचलिया को आप देते हैं खाने के लिए उन चीज़ों का उपयोग ना करें क्योंकि गोबर जब होता है तो Oxygen is so वह पाणी हे निसे पाटी में Oxygen की मातरा कम हो जाती है तो आप तो गोभवर का उप यूइभ ना करें क्योंकि अपर और आपके ammonia label को अबर को सकते हैं परा कपूरा भी डाल सकते हैं इस पीट जितना हो सके आप जो डाले उस चीजों को और जिससे कि आपका प्छिजन की मातरा ताला में बनेगी पछलिया मतनी कम हो जाएगी तीसरा थिम्स आप जो ऑक्षिजन की कई गोलिया आती है जो ताला में डाली जाती हैं dalla ओक्षीजन वो घोलियान करती क्या है रियाक्ट करकर ऐससे अलबा आप इन चीजिजों का भी उप्यार कर सकते हैं, यह हैं अंसरश वृ Support होता है। जिसे कि आप ंजांत थौन्हीं और उन दौर्ट में ओक्सिजणफर का क्वाध कर रहते हैं। इसके अलाबा, आप जो है, एक netting, netting जरूर करवाएं, अगर बारिस खत्म हो गई है, तो ताला में netting करवाएं, netting करवाने से क्या होगा, पूरे ताला में, जो है, ऑक्सिजन की मात्रा जो है, बढ़ जाएगी, और मचनिय मरनी बंद हो जाएगी, आप इन चीजों का इन ट आश्मान में बादल छायर आते हैं और उससे क्या होता है सनलाइट नहीं आती है आप जानते हैं सनलाइट सबके लिए जरूरी है हमारे लिए आपके लिए और पेर पेदर के लिए और उसी तरह मचलियों के लिए भी सनलाइट बहुत जरूरी होता है तो सनलाइट जब नहीं नहीं आ रही है तो ये भी एक रीजन होता है जो तालाम में oxygen level कम हो जाता है आप इन चीज़ों का व्योग करें इसके अलाबा आप और क्या कर सकते हैं अगर आपको immediate solution चाहिए जो आपकी तालाम की continue देख रहे हैं जो अतालाम मर रही है तो oxygen की गोली जो है एक बिन में डाले देर सारा और जो मचलियां आप देख रहे हैं अर्द सूध हो गई हैं अभी मरी नहीं है अर्द मड़े अवस्ता में हैं तो उनको निकालके immediate जो ये सो बिन में डाल दे और वो जो ये सो थोड़ी दर बिन में डालने के बाद उसमें oxygen level काफी इंक्रीज हो जाएगा और वो इनेल कर लेंगी oxygen उसके बाद आप उसको तालाब में चोड़ दें तो इस टिप्स का उपयोग करके आप जो ये सो तालाब में oxygen level की मात्रा को बढ़ा सकते हैं धन्यवाद दोस्तों आज के episode में इतना ही आप लगातार जो है सो मेरी कोशिस रहती है आपको जो है सो immediate अगर क चैनल सबस्क्राइब नहीं किया है चैनल सबस्क्राइब करें जिससे कि आपको immediate फायदा मिल सके धन्यवाद